नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, अगर अनचाहे बालों को हटाने के लिए आजमाती हैं ये तरीके तो जान लें उनके नुकसान के बारे में भी। जी हाँ, बालों को हटाने के लिए लड़कियां कई तरह के प्रोडक्ट्स यूज करती हैं, जबकि इन प्रोडक्ट्स से होने वाले नुकसानों के बारे में शायद ही किसी को मालूम हो। अगर आपको भी इनसे नुकसान नहीं मालूम है तो तुरंत ही आप इस वॉइस ओवर को सुनिए और जानिए इस बारे में कि क्या-क्या नुकसान आपको हो सकते हैं। शरीर के अनचाहे बाल किसी को भी पसंद नहीं आते हैं। लड़कियों के शरीर में तो ये बिल्कुल भी नहीं अच्छे लगते, जिसके कारण लड़कियां हर महीने रेगुलर तौर पर अपने शरीर के बालों को हटाती रहती हैं। लड़कियां इन बालों को हटाने के लिए कई सारे प्रोडक्ट्स यूज करती हैं। कोई हेयर रिमूवर क्रीम यूज करती है तो कोई वैक्स यूज करती हैं, जबकि इन सारे चीज़ों के नुकसान के बारे में शायद ही किसी को मालूम होगा। जी हाँ, अगर आपको भी इन चीज़ों के नुकसान के बारे में नहीं मालूम है तो ये जानकारी आपके लिए है। सबसे पहले जानते हैं शेव करके बाल को हटाने के बारे में। बालों को हटाने के लिए शेव करना आजकल सबसे सस्ता तरीका माना जाता है, इसीलिए कई लड़कियां बाथरूम में रखे अपने पिताजी या पार्टनर के शेविंग रेजर को यूज कर लेती हैं। यह तुरंत ही बाल हटा देते हैं और इसमें पैसे भी खर्च नहीं होते हैं और इसे नहाने के दौरान कर लिया जाता है। इसे यूज करने के लिए केवल नहाते समय साबुन लगाने के बाद उन हिस्सों पर रेजर यूज कर लेना होता है जहां के बाल आपको हटाने हैं। जी हाँ, अब इसके नुकसान जानिए। लेकिन सस्ती चीज़ से हमेशा नुकसान जुड़े रहते हैं। शेविंग रेजर के साथ भी ऐसा ही है। इससे बाल जड़ से नहीं निकलते हैं और फिर जल्दी जल्दी वापस आने लगते हैं। रेजर मारने से बालों की ग्रोथ जल्दी होने लगती है और बाल मोटे भी आने लग जाते हैं। इसके अलावा दूसरा है हेयर रिमूवर क्रीम। जी हाँ, हेयर रिमूवर क्रीम के बारे में आइए जानते हैं। आजकल हेयर रिमूवर क्रीम भी लड़कियां ज़्यादा यूज करने लग गई हैं। ये कुछ ही मिनटों में स्किन में से बाल हटा देते हैं और इसमें किसी भी तरह का दर्द नहीं होता है। इससे बाल उतनी जल्दी भी नहीं आते हैं जितना शेविंग करने के बाद आ जाते हैं। नुकसान जान लीजिए, लेकिन हर अच्छी चीज़ ज़रूरी नहीं कि अच्छी ही हो। ऐसा ही हेयर रिमूवर क्रीम्स के साथ है। इससे स्किन कई बार जल जाती है और अगर क्रीम्स आपकी स्किन पर सूट नहीं करती है तो स्किन में इस क्रीम से पैचेस भी पड़ जाते हैं। इसीलिए पैच टेस्ट करके ही कोई हेयर रिमूवर क्रीम आप यूज करें। पहले स्किन पर उसको डाल करके कहीं भी थोड़ी सी और टेस्ट कर लें। अनचाहे बालों को हटाने के लिए वैक्स हमेशा से एक बेस्ट ऑप्शन माना जाता रहा है। इससे थोड़ा सा दर्द देता है, लेकिन इससे स्किन की क्लीनिंग भी हो जाती है और बालों की ग्रोथ भी जल्दी नहीं होती है। वैक्स दो तरह के आते हैं, कूल वैक्स, हॉट वैक्स, इन दोनों में से कोई भी वैक्स आप अपनी स्किन के अनुसार चुन सकती हैं। अब इसके नुकसान जान लीजिए। वैक्स का सबसे बड़ा नुकसान है कि इससे बालों की ग्रोथ न होने पर ग्रोथ भी संभावना बढ़ जाती है। कई बार वैक्स स्किन पर सूट नहीं करते हैं, जिसकी वजह से आपको एलर्जी भी हो सकती है। अब लेजर के बारे में आइए जानते हैं। लंबे समय तक अनचाहे बालों से छुटकारा पाने के लिए लेजर ट्रीटमेंट भी कई बार लड़कियां यूज करती हैं। इस ट्रीटमेंट में विशेषज्ञ लेजर बीम्स की मदद से आपके बालों के जड़ों को नष्ट कर देते हैं, जिससे बाल निकलने बंद हो जाते हैं। ये काले बालों वाली स्किन पर ज़्यादा बेहतर नतीजे देते हैं। पतले और ब्राउन बाल वाले लड़कियां इस ट्रीटमेंट का यूज ना करें तो ही बेहतर होता है। अब इसके नुकसान जान लीजिए। कई बार इससे नुकसान उठाने पड़ते जाते हैं। जी हाँ, पहले और ब्राउन बालों वाली लड़कियां इस ट्रीटमेंट का लाभ नहीं उठा पाती हैं। यह महंगे भी बहुत होते हैं, इसलिए उनको नुकसान भी होता है। जी हाँ, इसके बाद आइए जानते हैं, अब लेजर ट्रीटमेंट तो हर लड़कियां ले नहीं सकती हैं, करा नहीं सकती हैं, इसीलिए कई लड़कियां ट्विचिंग का इस्तेमाल करती हैं। इसमें बालों को खींच करके निकाला जाता है, इससे बाल जड़ से निकल जाते हैं। यह घर बैठे ही किया जा सकता है, इसीलिए कई लड़कियां ये तरीका अपनाती हैं। इसमें बाल बहुत दिनों के बाद आते हैं। इसके नुकसान जानिए। इससे शरीर के बड़े हिस्सों के बाल नहीं निकाले जा सकते हैं। इससे कई बार स्किन के डैमेज होने का भी खतरा होता है और खून तक निकलने लगता है। जी हाँ, तो ये थी जानकारी आज की आप सभी के लिए, जो कि बहुत ही ज़रूरी थी और इसे जान करके आप बेस्ट ऑप्शन चुन सकते हैं और सबसे बड़ी बात कि अपने आप को होने वाले नुकसान से बचा सकते हैं या उसको कम कर सकते हैं सावधानी बरत के। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।